हेलो दोस्तों, मैं आर्यन जायसवाल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel wireless IQ classes में। और दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको कुछ दिनों में किरण की रीजनिंग की जो न्यू आई है बुक सत्तानबे सौ प्लस क्वेश्चन है, उसको मैं सॉल्व कराऊंगा। और दोस्तों, जैसा कि आपको मैं बता दूं, अगर आपने ये बुक सॉल्व कर ली ना तो आपको रीजनिंग में एक नंबर नहीं कटे, क्योंकि सत्तानबे सौ क्वेश्चन बहुत होते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि ये बुक ही प्रैक्टिस के लिए बनी है, तो ये बुक आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीजनिंग के लिए बुक हो जाएगी। तो ओके दोस्त, अगर आपको इसी तरह वीडियो चाहिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वायरलेस IQ classes को, और इसकी पीडीएफ मेरे Telegram channel wireless IQ classes पे आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए आपकी न्यू वाली बुक है, सत्तानबे सौ प्लस क्वेश्चन है किरण की बुक में। ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक है, क्योंकि सत्तानबे सौ क्वेश्चन इतने ही होते हैं कि, कि मैं इसको सारे ही सॉल्व कराऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आज आपका मैंने पहला टॉपिक उठाया है, Coding decoding। आपको पता भी होगा Coding decoding आपके हर एग्ज़ाम में इससे चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं। नहीं मानते हैं आप तो प्रीवियस ईयर उठा के आप देख लीजिए। मैंने प्रीवियस ईयर पेपर भी अपने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम पे सेंड किया हुआ है, तो आप जाके वहाँ पे देख भी सकते हैं। तो आपका पहला टॉपिक है आपका Coding decoding। तो आपको इसके बारे में तो मुझे लगता है कि आप सबको पता होगा कि इसमें क्वेश्चन कैसे बनते हैं। क्वेश्चन आपको पता होगा कि जैसे लिखा होता है ए बी सी डी को लिखा गया है डी सी बी ए, तो बताइए कि ई एफ जी एच को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए आपको पता है कि ये लिखा है, ये देखिए जो लास्ट में था वो पहले से लिख दिया गया है, सीक्वेंस वाइज ही लिखा गया है, तो ये भी सीक्वेंस वाइज है, ये भी सीक्वेंस है, तो आप इसको भी लास्ट वाला पहले लिख सकते हैं एच जी एफ ई, बस इसका आंसर यही होगा। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, और नहीं तो आपके क्वेश्चन नंबर बेस्ड पे आते हैं। जैसे ए को लिखा गया है आपका, ए को लिखा गया है छब्बीस, बी को लिखा गया है पच्चीस, तो बताइए इसको क्या लिखा जाएगा। तो बस इसी टाइप के क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो मैं आपको सारे क्वेश्चन कराऊंगा, इसमें लगभग 500 क्वेश्चन है, तो आप बोर मत होइएगा, क्योंकि ये प्रैक्टिस के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक है। तो अगर आप ये सारे क्वेश्चन कर लेते हो तो मैं दावा करता हूँ आपका Coding decoding का एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा और आपके प्लस पाँच नंबर दे के ये जाएगा, क्योंकि हर एग्ज़ाम में चार को, चार क्वेश्चन तो आते हैं। आप यूपी पुलिस देखिएगा, उसमें देख लीजिएगा चार क्वेश्चन आए Coding decoding. रेलवे के जितने प्रीवियस ईयर उसमें भी चार से पाँच क्वेश्चन आए हैं। तो देखिए, मैं आपको सबसे पहले एक आज आपको ट्रिक बताऊंगा अपोजिट नंबर याद करने की। अपोजिट नंबर याद करने की, क्योंकि हर पेपर में लगभग तीस से चालीस परसेंट Coding decoding का अपोजिट नंबर से ही आता है। तो चलिए मैं आज आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि आपको बस Coding decoding बस जैसे ही आप देखेंगे उसका अपोजिट नंबर तुरंत याद हो जाएगा। तो ट्रिक आपको कम से कम दो से तीन बार देखना है। मैं दावा करता हूँ आपसे ट्रिक ये आप कभी भी नहीं भूल पाओगे। तो चलिए, पहला आज आपका आता है नंबर, वही अल्फ़ाबेट आता है आपका ए। तो जैसे ए आता है आपका, तो ए का अपोजिट होता है जेड, ये तो आपका पता होगा क्योंकि ए नंबर आपको अगर नहीं पता है तो आप डायरेक्ट नंबर लिखा करिए। पहले लिखा करिए सत्ताईस, सत्ताईस में जो पहला नंबर आता है ए का अपोजिट पूछा है तो बस उसको आप माइनस कर दीजिएगा छब्बीस, छब्बीस पे क्या आता है जेड, आपको पता है ना, तो बस उसी तरह ये है। तो अब आपकी ट्रिक स्टार्ट होती है। ए, ए को पता होगा आपका जेड से आज पढ़ते हैं इसको आज। फिर आपका दूसरी ट्रिक आता है बी, बी का अपोजिट होता है वाई, मुझको याद है लेकिन आज से आपको भी याद हो जाएगा। देखिए बी, जैसे भी आपको बी आएगा तो आप सबसे पहले बोलेंगे बाय। बाय तो आपने पढ़ा होगा ना, बाय, सब लोग बाय बाय करते हैं। तो जैसे ही बी आएगा तो बी का अपोजिट क्या होता है वाई, तो बस आप बाय बोलेंगे तो आपको वाई याद आ जाएगा। फिर आपका तीसरे नंबर पे आता है सी, ए बी सी होता है ना, सी का अपोजिट क्या होता है एक्स, मुझको याद है आपको भी याद हो जाएगा। देखिए सी का होता है एक्स, तो आपने छोटे बच्चों को देखा होगा, यानी आप लोग भी खाते होंगे क्रैक्स। आपको जैसे ही सी बोलेंगे आपको क्रैक्स याद आ जाएगा, क्रैक्स। तो सी का अपोजिट क्या होगा एक्स, क्रैक्स बोलिएगा आप क्रैक्स, तो सी का अपोजिट एक्स। फिर आपका चौथा पे आता है ई, ई का अपोजिट होता है वी, तो ई से आप क्या करेंगे इवनिंग, इवनिंग पढ़ा है ना आपने। अरे सी के बाद आता है डी, ध्यान नहीं दिया मैंने, चलिए कोई बात नहीं, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। सी के बाद आता है डी, डी का अपोजिट होता है डब्लू। तो देखिए डी का याद करने के लिए आपने पढ़ा होगा डिस्नी वर्ल्ड, आपके कार्टून भी आते होंगे इस पे, डिस्नी चैनल पे आते हैं ना, डिस्नी वर्ल्ड याद करिएगा, डिस्नी वर्ल्ड। तो जैसे ही आप डी बोलेंगे तो याद आएगा आपको डिस्नी वर्ल्ड। फिर आपका आता है ई, डी के बाद ई आता है ना, ई का अपोजिट होता है वी, तो आपने पढ़ा होगा इवनिंग, तो E V E I I N G evening. ठीक, जैसे ही आपको ई आएगा तो आप इवनिंग याद कर लेंगे, क्योंकि इवनिंग में ही आप लोग सबसे ज़्यादा घूमते हैं, टहलते हैं, मस्ती करते हैं। फिर आपका आता है एफ, एफ़ का अपोजिट होता है यू. तो आपने फ्यूल पढ़ा होगा ना, फ्यूल, फ्यूल मतलब जो गाड़ियों में पड़ता है। तो आप शाम को कहाँ घूमते हैं? गाड़ी से घूमते हैं। तो गाड़ी में क्या पड़ता है? फ्यूल। जैसे ही आप एफ बोलोगे आपको मन में ही याद आ जाएगा यू निकलेगा, फ्यूल, क्योंकि एफ से फ्यूल होता है। फिर आपका आता है जी, जी से होता है टी, जी का अपोजिट होता है टी। तो आप फ्यूल डला के गाड़ी में कहाँ घूमोगे? रोड पे। वो भी कौन सी रोड होनी चाहिए? जीटी रोड होनी चाहिए, तभी तो मज़ा आएगी ना भगाने में। तो उसी तरह याद कर लीजिएगा आपने जी टी, जी का अपोजिट होता है टी, जी टी रोड। फिर आपका अगला है एच। ये आप दो से तीन बार पढ़िएगा, आपको ना याद हो जाए तो हमसे एक बार कहना। ये बहुत ही इजी ट्रिक से मैं बता रहा हूँ आपको, बस अक्षर बोलेंगे आपको मन में वही अक्षर तुरंत निकल आएगा। तो एस से होता है एच। तो आप लोगों को पता होगा कि हाई स्कूल का वो भी आ गया था रिज़ल्ट, और आप लोगों ने पढ़ा भी होगा हाई स्कूल, तो बस उससे याद कर लीजिएगा हाई स्कूल। एच का अपोजिट होता है एस, हाई स्कूल। फिर आपका आता है आई, आई का अपोजिट होता है आर. तो आपको पता है आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इससे बड़ा मैं एग्जांपल क्या दूंगा, इंडियन रेलवे। तो इंडियन रेलवे। फिर आपका आता है जे, आई के बाद जे आता है ना, जे का अपोजिट होता है क्यू। तो आ, इसको आप ऐसे याद कर लीजिए, मजाक में बोलते हैं ना ढेंचू ढेंचू जे क्यू जे क्यू, जे बोलेंगे क्यू आपका ऑटोमेटिक निकल आएगा, जे क्यू ढेंचू। तो बस जे क्यू का आपका ये ट्रिक है, जे क्यू। फिर आपका आता है के, ये बढ़िया एक ट्रिक बनती है, आप लोगों को पता भी होगा कमला पसंद, बहुत लोग खाते भी होंगे ना कमला पसंद, कमला पसंद, के पी शॉर्टकट होता है ना, के पी दे दो भैया, के पी। फिर आपका आता है एल, एल से क्या होता है लो, लो होता नहीं, बैटरी लो हो गई तो एल बोलेंगे तो आप लो ऑटोमेटिक निकलेगा। तो लो मतलब एल का अपोजिट ओ, बस आप बोलिए, बोलते रहिए तो आपको याद तुरंत हो जाएगा। फिर आपका आता है एम, एम का अपोजिट होता है एन। तो आपने मैंगो खाए होंगे ना, मैंगो गर्मियों में खूब सारे आते हैं बड़े बड़े आम, तो बस आप एम से एन याद कर लिए। ये आपकी सारी अपोजिट नंबर की ट्रिक हो गई है। आप इसको दो से तीन बार पढ़िएगा आपको खुद याद होगा। जैसे मैं फिर रिवाइज कर रहा हूँ, ए का अपोजिट होता है जे, बी का कैसे पढ़ेंगे बाय, बाय फिर क्या आता है एक्स, क्योंकि अब आपने बाय कर दिया है क्रैक्स को, बाय, अब आप बड़े हो गए हैं तो आप क्रैक्स नहीं खाते होंगे। बी से बाय, सी से जैसे सी बोलेंगे क्रैक्स। फिर आपका आता है डिस्नी वर्ड, डी जैसे आएगा आपको तुरंत मन में आएगा डिस्नी वर्ड। फिर आपका आता है ई, ई जैसे बोलेंगे इवनिंग, इवनिंग में कहाँ जाएंगे, गाड़ी से पेट्रोल पहले डलाएंगे तो फ्यूल। एफ का अपोजिट होता है यू, एफ बोलेंगे तो फ्यूल निकलेगा आपके मुँह से। जैसे ही जी बोलेंगे तो आपको जीटी रोड याद आ जाना चाहिए तुरंत ही तुरंत। फिर आपका एच जैसे बोलेंगे, एच का अपोजिट होता है एस, हाई स्कूल। इस पे क्वेश्चन बहुत आते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कितने क्वेश्चन आए आज। फिर आपका आता है आई, आई का अपोजिट होता है आर। जैसे ही कोई आई बोलेगा, आई का अपोजिट बताओ तो आर, तुरंत मन में स्ट्राइक करना चाहिए आर। जे क्यू मतलब ढेंचू ढेंचू, जे क्यू याद हो जाएगा। के से कमला पसंद मैंने बताया था। एल का अपोजिट ओ, लो। एम का अपोजिट होता है एन, मैंगो। आप बस दो, दो से तीन बार पढ़िएगा, आपको ना याद हो जाए तो मुझसे कहना एक बार। तो ठीक है, अब मैं आशा करता हूँ आपको सारा याद हो गया होगा। नहीं तो मैंने, अगर आप भूल जाते हैं तो ये देखिए मैंने ट्रिक बताई थी अभी ऊपर। ए का निकालने के लिए आप 27 में से उसी को माइनस कर दीजिएगा, 27 में से उसी अंक को माइनस करिए जिसका अपोजिट पूछे, बस आपका वो नंबर निकल आता है। तो लेकिन ये ट्रिक याद करिएगा, आपको बहुत जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, पाँच से छः सेकंड में आप देखते ही बता देंगे ये इसमें अपोजिट लॉजिक लगा हुआ है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। <clears throat> ये आपका एसएससी द्वारा उन्नीस सौ निन्यानवे पूछा गया क्वेश्चन है। ये मत समझिए कि उन्नीस सौ निन्यानवे पे क्वेश्चन है अब कहाँ आएगा, भैया 2019 का भी क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, उसमें भी यही तरह क्वेश्चन आया है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, सी को लिखा गया है तीन। अब बस आपको अल्फ़ाबेट का नंबर याद करना पड़ेगा, आप अपनी कॉपी में लिखिएगा, आप अल्फ़ाबेट का नंबर याद कर लीजिएगा अपने मन से, वो तो आप अपने मन से याद कर पाएंगे। तो देखिए सी को लिखा जाता है तीन, पहला क्वेश्चन है आपका। मैं इसमें डायरेक्ट सारे क्वेश्चन लगा दिया हूँ। फिर बोला गया है कि fair, F E A R, इसको लिखा गया है तीस। तो देखिए एफ ई ए आर, तो देखिए एफ का नंबर कितना होता है छः, ई का नंबर कितना होता है पाँच, ए का नंबर कितना होता है एक, आर का नंबर कितना होता है अट्ठारह। तो आप इनको सबको ऐड करिए, अट्ठारह छः चौबीस छः तीस। देखिए तीस आया, उसमें बोला है इसको तीस लिखा गया है, तो इसका मतलब उसका सबका योग किया गया है। तो आप समझ गए इसका लॉजिक क्या होगा। तो बस ठीक जो आपका पूछा गया वो निकाल लीजिए हेयर, तो इसका नंबर तुरंत लिखिए, आपको नंबर याद करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत दिक्कत होगी Coding decoding में। एच का नंबर होता है आठ, तुरंत मन में याद, तुरंत जैसे पढ़िए वैसे ही आपको नंबर निकलना चाहिए। ए का वन, आई का क्या उतना होता है नौ, आर का कितना होता है अट्ठारह। तो ठीक है आप सबको ऐड कर लीजिए, अट्ठारह आठ छब्बीस एक सत्ताईस, सत्ताईस और नौ छत्तीस।
तो आपका ये छत्तीस देखिए राइट आंसर हो गया बी। तो बस इसी तरह Coding decoding के सवाल ये आपके नंबर पे हैं, अभी आपके केवल उस पर वो टफ बनते हैं सवाल उस पर। ठीक, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, जेड को लिखा गया है छब्बीस, सेम सवाल है, आप इसको होमवर्क में करिएगा, इसका आंसर मुझको कमेंट बॉक्स में करिएगा। जब तक आप अपने हाथों से खुद नहीं करेंगे आपको कुछ भी नहीं आएगा, चाहे जीएस हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे मैथ हो, चाहे हिंदी हो, कुछ भी हो, जब तक आप अपने हाथ से नहीं करेंगे आपको कुछ भी नहीं आएगा। इसका आंसर कमेंट, सेम सवाल है, मैं एक जैसा सवाल अगर दूसरा आ जाता है तो मैं इसको आपको होमवर्क ले दूंगा, क्योंकि इतने बहुत सारे क्वेश्चन है, सॉल्व कराना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, एफ को लिखा गया है सिक्स, मैट को लिखा गया है चौंतीस। देखिए सेम सवाल आ गया है, चलिए इसको मैं बता देता हूँ। एफ को लिखा गया है सिक्स, तो एफ को लिखा गया है सिक्स, मैट को लिखा गया है एम ए टी, दूस ये तीसरा नंबर क्वेश्चन है। मैट को लिखा गया है चौंतीस। देखिए एम का नंबर कितना होता है तेरह, तुरंत मन में याद करिए, तुरंत लिखिए। एक का होता है एक, टी का होता है बीस, तो जोड़िए आप सबको, या ये चौंतीस आ गया, तो ठीक है, मतलब इसका योग किया गया है। फिर आपका क्या आता है कार, कार का पूछा है ना, तो सी का कितना होता है तीन, ए का कितना होता है एक, आर का कितना होता है अट्ठारह, तो जोड़िए आप अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ये देखिए बाईस आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिर आपका चार नंबर क्वेश्चन है, ए को लिखा गया है एक, पैट को लिखा गया है सैंतीस। तो देखिए ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, सेम सवाल है उसी बेस पे। मैं आपको एक क्वेश्चन करा रहा हूँ, मैं आपको एक एक टाइप करा रहा हूँ। ये आपका टाइप वन है, होमवर्क क्वेश्चन आपको चार नंबर करके कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। सेम सवाल है, आपको ऐड ऐड करना है। बस आपको ये बुक का सॉल्व कराने का पर्पज़ यही है कि आप बस इतना देख लीजिए क्वेश्चन किस तरह के बनते हैं एसएससी द्वारा। एसएससी, रेलवे, सारे सारे कमीशन इसी टाइप के क्वेश्चन बनाता है। फिर आपका पाँच नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोला है कि डी को लिखा गया है चार और बैड को लिखा गया है सात। देखिए ये भी सेम सवाल है, इसको भी आप होमवर्क में करिएगा। जब तक आप होमवर्क नहीं करोगे तब तक आपका कुछ भी नहीं होगा। पाँच नंबर होमवर्क करना है, सेम मैं आपको बता रहा हूँ, बस मैं आपको टाइप करना सिखा रहा हूँ कैसे किया जाता है। देखिए छः नंबर क्वेश्चन, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन अब आपके बहुत आते हैं। देखिए लिखा गया है Kashmir, K A S H M I R, इसको क्या लिखा गया है आठ एक चार दो सात पाँच तीन।
देखिए बस इसमें कुछ भी अगर देखिए बस आपको जो लिखा होता है, अगर नीचे एक बार आँख से सही से देख लीजिए, अगर उसमें सारे वर्ड सेम सेम लिखे हैं, क्योंकि इसमें देखिए कश्मीर, अगर आप इसको उल्टा सीधा करके देखेंगे तो ये भी वही मीनिंग लिख के लिखे निकल के आ जाएगी, कश्मीर ही लिखा है। तो बस आप जब भी देख लीजिए सेम वर्ड लिखा है, सेम हूबहू वही मीनिंग, केवल अलग पलट लिखा है, तो इसका मतलब जो इसमें लिखा है बस उसी का ये ऑर्डर दिया होता है। जैसे के को लिखा गया आठ, ए को लिखा गया एक, एस को लिखा गया है चार, तो बस उसी तरह निकल लिख, लिखना है आपको। जैसे आर लिखा है तो आर को इसमें क्या लिखा गया तीन, तो पहले तीन लिख लीजिए। फिर लिखा गया आई, आई को मेरे ऊपर कितना लिखा है पाँच, तो तीन पाँच सारे ऑप्शन में है। फिर आपका आता है एम, एम को कितना लिखा गया है सात, ये भी सारे ऑप्शन में, ये ऑप्शन गलत हो गया आपका सी वाला। तो बस जैसे जैसे आप देख लीजिए ऑप्शन करते जाइए। फिर आपका क्या लिखा गया है एस, एस को कितना लिखा गया है चार, सात के बाद चार, बस ये भी ऑप्शन कट कर दीजिए, दो ऑप्शन बचे हैं। फिर आपका एक आर और देख लीजिए एच, एच को कितना लिखा गया है, ये एच को लिखा गया है दो, तो बस दो, बस देखिए ये एक ही ऑप्शन आपको मिल गया पहला ऑप्शन, तो ये आपका राइट हो जाएगा। ये टाइप आपका इंपॉर्टेंट है, कॉपी में नोट कर लीजिएगा। ये वाला टाइप हूबहू लिख देता है सेम वर्ड, जब अगर आपके मीनिंग सेम होती है तो सेम लिख देता है वो। फिर आपका सात नंबर क्वेश्चन है, ए को लिखा गया छब्बीस। देखिए ये आज आपका आ गया अपोजिट नंबर, मैंने कहा था ना अपोजिट नंबर, ए का अपोजिट कितना होता है जेड, और जेड को कितना लिखा जाता है छब्बीस। ये देखिए नंबर, बस अगर आपको अपोजिट ना पता होता तो आप ये सॉल्व नहीं कर पाते हैं। फिर लिखा गया है सन, एस यू एन, तो मैंने एस का अपोजिट क्या बताया था हाई स्कूल, एच बोला था ना। यू का अपोजिट क्या बताया था फ्यूल, एफ, और एन का अपोजिट क्या बताया था मैंगो, एन। बस आप अब इनका नंबर लिख लीजिए। तो ये आपका आठ, एफ का कितना होता है छः, और ये वही एम, एन का अपोजिट, तो एम का कितना होता है तेरह। तो देख लीजिए आठ छः चौदह और तेरह कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो देखिए बस वही लिखा गया है, अपोजिट करके योग लिखा गया है। तो बस ठीक, आपको अपोजिट अगर ये याद हो गए तो आप ये सवाल कर सकते थे, नहीं तो नहीं कर पाते। तो क्या पूछा गया है कैट, तो कैट सी का अपोजिट क्या होता है, मैंने बताया था क्रैक्स। ए का अपोजिट क्या होता है डिशनी, ए, ए का अपोजिट जेड, टी का क्या होता है जी टी रोड आपको बताया था। ठीक है, आप सबको ऐड कर लीजिए। तो आप निकालिए डायरेक्ट पहले एक्स का नंबर कितना होता है, तो एक्स का नंबर होता है चौबीस, जेड का कितना होता है छब्बीस, और जी का कितना होता है सत्ताईस। आप सबको ऐड करिएगा, छः चार दस सात सत्रह, तो देखिए बस लास्ट में सात है, तो सात एक ही दो ऑप्शन में है, तो लेकिन ये सत्ताईस है, सत्ताईस तो होगा नहीं होगा, तो केवल आपका सत्तावन ही ऑप्शन होगा। तुरंत आपको देख के आगे बढ़ना, ये मत सोचिए कि मैं पूरा सॉल्व करूँ, कोई फ़ायदा नहीं, आप तुरंत देख के आगे करिए सॉल्व। फिर आपका अगला क्वेश्चन आठ नंबर है। आठ नंबर में बोला गया है ए को लिखा गया है दो, ये अभी आपका बढ़िया क्वेश्चन है।
ए को लिखा गया है दो, एम को लिखा गया है छब्बीस। अगर आपको नंबर याद होंगे तो ए का नंबर कितना होता है एक, इसका मतलब मल्टीप्लाई टू किया गया है, मतलब दो। बस आपको तुरंत नंबर लिखना है, तुरंत ही देखना है। एम का नंबर कितना होता है तेरह, इसका मतलब इसमें दो का मल्टीप्लाई किया गया है, इसका मतलब एम को लिखा गया है छब्बीस, मतलब हर वर्ड में दो का मल्टीप्लाई किया गया है। और जेड को लिखा गया बावन, तो जेड होता कितने पे है छब्बीस पे होता है, छब्बीस दूना बावन, ठीक है, इसका मतलब सारे नंबर टू मल्टीप्लाई। अब पूछा गया है B E T, B B E T, B का कितना होता है दो, ई का कितना होता है पाँच, टी का कितना होता है बीस। तो आप सबको ऐड कर लीजिए पहले, बीस पाँच पच्चीस दो सत्ताईस, बस सत्ताईस का आपका दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सत्ताईस दूना कितना हो जाएगा चौवन, तो आपका देखिए ये बी ऑप्शन राइट हो जाएगा आठ का। फिर आपका नौ नंबर क्वेश्चन देखिएगा, नौ नंबर क्वेश्चन में आपका हूबहू उसी तरह सवाल है जो मैंने आपको पहले बताया था, नंबर लिख के बस उसी को ऐड करना है। होमवर्क के लिए आपको क्वेश्चन ये दे रहा हूँ मैं, तो देखिए बस उसी तरह जब तक आप खुद सॉल्व करिएगा, ये मत समझिए अरे होमवर्क दे दिया अब क्या करें, जब तक आप कॉपी नहीं उठाएंगे तो आपको कोई नहीं उठा पाएगा। तो इसका <laughs> मतलब यही समझिएगा आप, ए को एक लिखा गया, बस आपको नंबर लिख के ऐड करना है। ये भी आपका टाइप हर पेपर में आता है, तो आप इसको टाइप नोट कर लीजिए, हर टाइप के क्वेश्चन आपको नोट करना है। तो ठीक है, फिर आपका दस नंबर क्वेश्चन है, जब भी आपको दो दिया होता दो बार, तो देखिए दो बार दिया ना, ब्रदर को इतना दिया, सिस्टर को इतना दिया, तो ये पूछा गया आर ओ बी बियर्स, तो बस आपको इतना देखना है कि सेम नंबर है। ये अगर ये देखिए तीन नंबर, अरे कहाँ गया, ये देखिए तीन नंबर और ये इतना नंबर, तो देखिए हाँ आप कहेंगे सेम नंबर, सारे नंबर मैच कर रहे हैं। अगर सारे नंबर मैच कर रहे होंगे तो आप डायरेक्ट ही कर सकते हैं ऊपर। तो ठीक है, जैसे ही बोला गया इसमें देखिए आर, आर को क्या लिखा गया है इसमें, आर को देखिए इसमें लिखा गया है चार, तो आर को आप डायरेक्ट लिखेंगे चार। मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ आपको, बस देखिएगा आप पूरा मत लिखिएगा। अगर आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे सवाल आता है तो बस देखिए सेम नंबर पूरा लिखा है ये इंग्लिश वाला, तो ये भी ओ को देखिए किसमें लिखा गया इसमें तीन, ओ को लिखा गया है पाँच, तो चार पाँच, मतलब ए ऑप्शन आपका गलत हो गया, सी ऑप्शन आपका गलत हो गया। आप इसी तरह करिएगा जल्दी जल्दी। फिर आपका कितना आएगा, फिर इसमें पूछा गया है आर ओ बी, बी को लिखा गया है दो, बी को लिखा गया है दो। देखिए आपका केवल चार नंबर ऑप्शन मिल गया आपको, बस पूरा नहीं सॉल्व करना है, बस देखिए तुरंत आगे बढ़िए। देखिए आपका फोर नंबर आंसर राइट आंसर। बस आपको ये सवाल आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस तरह पेपर में आते हैं, अभी भी आते हैं सवाल, तो ये आपका टाइप है, न्यू लिख लीजिएगा। फिर आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ये देखिए सेम सवाल है हूबहू होमवर्क के लिए, फिर आपका आंसर होमवर्क में आप मुझको कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। ये आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन आप खुद सॉल्व करिए, मैं आपको बता रहा हूँ आपका ये रीजनिंग बेस्ट हो जाएगी। जब तक आप अपने पेन से हाथ चलाएंगे नहीं तो आपका कुछ भी नहीं होगा।
ठीक, ग्यारह नंबर सेम सवाल है, उसमें जो इंग्लिश वर्ड दिया है ये भी सेम इंग्लिश वर्ड दिया है, तो बस आपका हूबहू उसी तरह कोड आपको लिख देना है। फिर आपका बारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए होमवर्क क्वेश्चन है, होमवर्क दे रहा हूँ मैं आपको। मैं आपको ये सारे क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराऊंगा जो आप सोचेंगे सारे, मैं आपको केवल टाइप बता रहा हूँ। अगर आप टाइप सीख गए तो आपको हर रीजनिंग का क्वेश्चन आने लगेगा, बस आपको सीखना है। मैं आपको सिखाऊंगा, आपको प्रैक्टिस अपने हाथ करनी है, ये नहीं कि मैं ही प्रैक्टिस करूँ, मैं ही सब कुछ कराऊँ तो आपका कोई वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं निकलेगा। आप एक बार पेन कॉपी निकालिएगा, अगर ना आए तो आप बेहिचक कमेंट में लिख दीजिएगा, नहीं आए तो मैं इसको कल फिर सॉल्व करा दूंगा। ये देखिए बारह नंबर भी होमवर्क, आपको इसको सॉल्व करना है, आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तेरह नंबर देखिए हूबहू क्वेश्चन है होमवर्क में, ये मत समझिए कि होमवर्क मैं ज़्यादा दे रहा हूँ क्या होगा, आप बस वीडियो देखते जाइए, आप एक कॉपी उठाइए, पहले सॉल्व करिए फिर वीडियो प्ले करिए। तो बस जो मैंने आपको होमवर्क दिया है उसका नंबर अपने कॉपी में लिख लीजिए, फिर लास्ट में वीडियो ख़त्म होने के बाद बस कमेंट में लिखना एक एक क्वेश्चन का नंबर ये वाला है, ये वाला, ये वाला, बस करके मुझे बताइएगा, तो मुझे भी लगेगा कि हाँ कोई वीडियो मेरा देखता है, नहीं क्या फ़ायदा मेरा वीडियो बनाने से जब तक आप लोग नहीं देखेंगे ना कि मुझे पता है आप लोग शेयर वैसे भी नहीं करते हैं वीडियो, तो मैं कहूँगा भी नहीं कि कोई फ़ायदा नहीं। चलिए देखते हैं, अगर मेरा जब तक मन होता है वीडियो बनाऊँगा, नहीं कोई बात ही नहीं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन है, इसमें लिखा गया है क्लाउड को लिखा गया है इतना, तो देखिए ये भी सेम क्वेश्चन है, बता देता हूँ। C L O U D cloud को लिखा गया है आपका पाँच नौ चार तीन दो। मैं हिंदी मीडियम से हूँ इसलिए आपको हिंदी में वर्ड बोलता हूँ, तो आपको पता होगा, आप बताएंगे तो मैं इंग्लिश में भी बोल सकता हूँ थोड़ा बहुत। फिर आपका है रेन, इसको लिखा गया है वन सिक्स सेवन एट। चलिए इंग्लिश में थोड़ा बोल रहा हूँ। फिर आपको अराउंड, देखिए सेम है आपका मीनिंग अराउंड आपको मिल जाएगी, इसी में ही मिल जाएगी, क्योंकि अगर आप उसी में मिल जाएगी इसका मतलब वही वही आपका मैच करा के लिख दिया गया है अराउंड। तो देखिए ए को कितना लिखा गया है, ये दो पे है, देखिए ए को लिखा गया है छः, सारे ऑप्शन में छः है। फिर आर, आर को देखिए लिखा गया है एक, तो आर को लिख दीजिए एक छः एक, आपके ये दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, तो आप तुरंत काटा करिए ऑप्शन। फिर आपका आता है ओ, ओ को लिखा गया है चार, तो छः एक चार अभी ऑप्शन है आपके। फिर आपका आ गया यू, यू को देखिए क्या लिखा गया चार पे है यू, तो चार पे तीन, तो तीन, देखिए आपका केवल ऑप्शन नंबर दो बचा, तो आप दो करके तुरंत आगे बढ़िए। फिर आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, देखिए वही सवाल है, आपको बस नंबर लिख के ऐड करना है। तो होमवर्क में आपका ये क्वेश्चन है, बस नंबर लिखिएगा, ऐड करिएगा, आपका राइट आंसर आ जाएगा, कमेंट में बताइएगा मुझको। फिर आपको सोलह नंबर क्वेश्चन है, सोलह नंबर होमवर्क का क्वेश्चन है। आप ये मत समझिएगा होमवर्क ज़्यादा है तो अब मैं नहीं देखूंगा, ये है वो है। जब तक आप अपने एक बार यकीन मानिए, अपने हाथ से लिख के देखिए, आपको अच्छा लगेगा, फील होगा कि हाँ कि मैंने बताया। जो लोग कमेंट करेंगे मैं उनका कल नाम भी लूँगा, तो आपको पता भी होगा कि हाँ मैंने एक आंसर दिया था तो उन्होंने मेरा नाम लिया था। तो ठीक है, आपको आंसर देना, मैं कल उनका नाम लूँगा जो जो कमेंट में कमेंट करेगा। फिर आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन है, देखिए हूबहू क्वेश्चन है, बस आपको नंबर लिखा गया है। इसमें क्वेश्चन बहुत सारे हैं, चार सौ मिनिमम क्वेश्चन है। तो चार सौ क्वेश्चन हमेशा प्रीवियस ईयर जो पेपर एसएससी बनाती है वो प्रीवियस ईयर पे ही बेस्ड बनाती है। तो बस आपको मैं टाइप बता रहा हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो आपका ये देखिए सत्रह नंबर से हूबहू क्वेश्चन है, सत्रह नंबर भी आप करके बताइएगा मुझको। फिर आपको अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली को इतना लिखा गया है, कलकत्ता को इतना लिखा गया है। देखिए सेम सवाल है, इसको भी आप करके बताइएगा मुझको। अट्ठारह नंबर आप एक बार करके देखिएगा, अगर आप लोग कहेंगे नहीं पूरे सॉल्व कराइए तो मैं पूरे भी सॉल्व करवा दूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे अभी बोलना वैसे पूरे करा दूंगा। फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है आपका, क्लॉक को लिखा गया इतना, तो ये भी आपका उसी तरह क्वेश्चन है। नंबर बस आपको इतना देखना होता है, ये नंबर जो ये नंबर और ये नंबर इस नंबर से मैच करने चाहिए सारे नंबर, तो आपको खुद पता लग जाएगा कि वही वही नंबर आपका लिखा गया है। तो ठीक है, क्लॉक को इतना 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 लिखा, तो मौलिक को कितना लिखा गया, तो एम को कितना लिखा गया कोड, टी I am तीसरे नंबर, तीसरे नंबर पे आपका लिखा है सात, तो सात आपका ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत, तो बस ठीक है। फिर इसमें देखिए दो लिखा है, सात के बाद दो, इसमें भी दो, तो आप दूसरा नंबर चेक ही मत करिए। तीसरा नंबर इसमें चार है, इसमें नौ, इसका मतलब इसमें कोई सही होगा। फिर इसमें लिखा है आपका, ये कितना लिखा है, एम एम ओ एल लिखा है ना, तो एल का कोड कितना है, एल सी एल चार है कोड, तो बस ठीक सात दो चार कितने में, ये देखिए आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। ठीक है ना, बस आपको देखना है कैसे सॉल्व करना है, मैं आपको सॉल्व करना सिखा रहा हूँ किस तरह आपको ऑप्शन के साथ खेलना है। बस तुरंत काटिए, तुरंत मैच कराइए। फिर आपका बीस नंबर क्वेश्चन है, पी ए एल ई पेल को लिखा गया इतना इतना, तो इसका बताना है। देखिए इसमें भी उसी तरह क्वेश्चन है, इसमें भी सारे वर्ड आपके सेम सेम दिए हैं। देखिए मैच कराइए, सारे वर्ड लिखे हुए हैं, तो बस ठीक। पी को कितना लिखा गया है, दो, दो सब पे है तो लिख लीजिए आप। फिर आपका क्या आता है, ई, ई को देखिए इसमें लिखा गया है चार, ई लिखा है ना अर्थ, तो चार, दो के बाद चार के केवल आपके टू दूसरे ऑप्शन में ही है, तो बस आपको आगे देखना भी नहीं है, तो आपका ये बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो आपको लगता है कि सारे क्वेश्चन समझ गए होंगे, और मैं आपको ये आज आपका पार्ट वन है, मैं आपको सारे क्वेश्चन कराऊंगा, लगभग चार सौ क्वेश्चन है। अगर ये आप चार सौ क्वेश्चन कर लेंगे तो मैं दावा करता हूँ Coding decoding से आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ये सारे प्रीवियस ईयर एसएससी के द्वारा पूछे, देखिए दो हज़ार छः में पूछा गया, अब आपका दो हज़ार बारह आएगा, दो हज़ार चौदह, तो इसी तरह टाइप वाइज आपके बढ़ते जाएंगे।
ओके, सो थैंक्स. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं आपको एच डी यादव मैथ का सोल्यूशन भी पूरा करा रहा हूँ, तो मैं आपको एक दिन रीजनिंग और एक दिन आपको एच डी यादव मैथ का भी पूरा दूंगा। तो आपको मेरे साथ जुड़ना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें। Thank you.